जैन साथियों, मैं कमांडो आर के नायक आप सभी चाहने वालों का दिल की गहराई से हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सब की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज दोस्तों आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित एक और महत्वपूर्ण चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं। इस चैप्टर के अंदर दोस्तों वही टॉपिक शामिल किए गए हैं जो एग्जाम में इससे पहले क्वेश्चन पूछे गए हैं, आने वाले समय में दोस्तों पूछे जाने की संभावना है। तो यहाँ पर दोस्तों चैप्टर नंबर रहेगा आज का हमारा छत्तीसवां अध्याय। इसके अंदर हम पढ़ेंगे दोस्तों आजाद हिंद फौज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। आजाद हिंद फौज पर मुकदमा कब चला, क्यों चला, इससे संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इससे पहले दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप इससे पहले की जो पैंतीस वीडियो है वो देखकर उसका रिवीजन भी साथ साथ कर रहे होंगे, क्योंकि दोस्तों जब तक आप किसी भी एग्जाम में परीक्षा देने के लिए जाते हैं तो उसके लिए दोस्तों आप सिर्फ कोई भी वीडियो देखने से या बुक पढ़ने से सफलता नहीं मिलती है। जितना पढ़ा है उसका जितनी बार, जितनी अधिक बार रिवीजन करेंगे तो दोस्तों वो चीज़ है वो आपके एग्जाम हॉल में काम आती है। तो यहाँ पर दोस्तों ये चैप्टर शुरू होने से पहले मैं आशा करता हूँ कि आप नोटबुक और कलम लेकर अवश्य ही बैठे होंगे। जो भी दोस्तों स्टूडेंट जो तैयारी कर रहा है किसी भी एग्जाम की, तो उसके पास में कम से कम एक नोटबुक और एक कलम तो अवश्य ही होनी चाहिए, ताकि दोस्तों इससे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हो या जो भी महत्वपूर्ण की पॉइंट जो होता है उसको यहाँ से आपको निकालना है, नोट करना है। क्योंकि एग्जाम के समय में दोस्तों ये जो आप शॉर्ट नोट्स बनाते हो यही काम आते हैं, क्योंकि वीडियो वगैरह देखने में उस समय इतना समय नहीं बचता है एग्जाम के दौरान। तो इससे पहले दोस्तों जैसे ही एग्जाम से कुछ समय पहले आप उसको एक बार रिवीजन कीजिए, ताकि आने वाले समय में या जब एग्ज़ाम देने जाओ तो उससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो आइए दोस्तों आज हम चैप्टर नंबर 36 में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। ये है दोस्तों आजाद हिंद फौज के बारे में, और यहाँ पर हम आजाद हिंद फौज पर मुकदमा से संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आजाद हिंद फौज के बारे में सितंबर 1941 के अंदर कैप्टन मोहन सिंह के सहयोग से रास बिहारी बोस ने मलाया में आजाद हिंद फौज की स्थापना की। अब दोस्तों ये सबसे फर्स्ट जो आजाद हिंद फौज का जो पहला स्टेप था वो यहाँ से है कि रास बिहारी बोस ने मलाया में आजाद हिंद फौज की स्थापना की। लेकिन दोस्तों सुभाष चंद्र बोस ने अक्टूबर 1943 के अंदर सिंगापुर में आजाद हिंद की स्थापना करके एक नई जान डाल दी। तो अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से बन सकता है कि सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पर की थी? तब दोस्तों आपका राइट आंसर होगा सिंगापुर। कब की थी? अक्टूबर 1943 के अंदर। तो इससे संबंधित दोस्तों क्वेश्चन है वो ये आजाद हिंद फौज से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है पहले भी एग्जाम में और आने वाले समय में भी दोस्तों ये संभावित क्वेश्चन बन सकता है। तो उसमें दोस्तों चाहे वो सिंगापुर से संबंधित ये पूछ ले कि सिंगापुर में कौन सी फौज की स्थापना की थी या किसने की थी, कब की थी, मतलब इस तरह से क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है। उसके बाद में दोस्तों यहीं पर ये जो सुभाष चंद्र बोस है, इन्होंने क्या कहा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा और दिल्ली चलो जैसे महत्वपूर्ण नारे दिए थे। अब दोस्तों कभी-कभी क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था, या फिर दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण नारे चार एक तरफ दे देंगे, उसके बाद में जो कहने वाले हैं या फिर जो जिस जिसने नारा दिया था उससे संबंधित दोस्तों चार बंदों के नाम एक साइड में मिलान कीजिए। इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस तरह के जो क्वेश्चन है उनको हल करने के लिए आपको दोस्तों इस टॉपिक से गहन अध्ययन करना है, समझना है। तो दोस्तों ये समझ आपकी एग्जाम में भी काम आने वाली है। तो यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में हम देख लेते हैं कि ये तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, दिल्ली चलो का नारा भी इन्होंने दिया था यहीं पर। और उसके बाद में दोस्तों 6 जुलाई 1944 को आज़ाद हिंद रेडियो में प्रसारण में सुभाष चंद्र बोस ने क्या किया, जो गांधी जी है उनको राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। अब दोस्तों क्वेश्चन इस टाइप से बनेगा कि जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी है इनको सबसे पहले राष्ट्रपिता कहकर किसने पुकारा था या संबोधित किया था, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि सुभाष चंद्र बोस ने कब कहा था। ये भी दोस्तों क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। और उसके बाद में दोस्तों आज़ाद हिंद फौज से संबंधित क्वेश्चन आगे किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं, तो उसके बाद में दोस्तों आपने यहाँ पर देखा कि अंग्रेज सरकार ने क्या किया, आज़ाद हिंद फौज के गिरफ्तार मेजर, एक मेजर थे जिनका नाम है दोस्तों यहाँ पर शाहनवाज खां, और उनके साथ में दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कर्नल प्रेम सहगल और इनके साथ में एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था दोस्तों गुरुदयाल सिंह पर नवंबर 1945 में दिल्ली के लाल किले में मुकदमा चलाया गया। उसके बाद में दोस्तों बचाव पक्ष के जो वकील थे उन वकीलों में क्या हुआ दोस्तों, भूलाभाई देसाई के नेतृत्व में तेज बहादुर तेज बहादुर सप्रू और आसफ अली नेहरू आदि ने क्या किया दोस्तों, अदालत में बहस की और इन अधिकारियों को फांसी की सज़ा सुनाई गई। लेकिन दोस्तों इस फांसी की जो सज़ा सुनाई गई थी इसको वेवेल ने क्या किया, माफ़ कर दिया। ये दोस्तों जो छायाचित्र आप देख पा रहे हो वेवेल का, इन्होंने क्या किया दोस्तों, इनको माफ़ कर दिया। और ये जो फांसी की सज़ा है वो क्यों इनको सुनाई गई थी दोस्तों, आपने देखा कि अदालत में बहस के कारण इनको इस तरह की सज़ा सुनाई गई थी, लेकिन दोस्तों वेवेल ने इनकी सज़ा को माफ़ कर दिया था। तो आशा करता हूं दोस्तों ये जो जानकारी मेरे द्वारा दी गई है आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों कोई भी टॉपिक आपको जब अच्छा किसको लगेगा दोस्तों, जो किसी न किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा होगा उसी को अच्छा लगेगा। और बाकी दोस्तों अगर अच्छा लगता है तो इस तरह की जानकारी आप दूसरे भाइयों तक भी शेयर कर दीजिए, ताकि उससे क्या होगा दोस्तों, एक कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार का कार्य करता है तो उसके लिए दोस्तों मोटिवेट या फिर उसके लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। और हम दोस्तों जो भी कार्य करते हैं उसमें जो मोटिवेट हम होते हैं या फिर जो मोटिवेशन हमें मिलता है वो आपके द्वारा किसी भी वीडियो में दोस्तों जो कमेंट करते हो, शेयर करते हो, लाइक करते हो, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो इसके लिए दोस्तों आप मोटिवेशन बरकरार रखिए, आपका और हमारा दोनों का। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।